गुड मॉर्निंग स्टूरेंट्स आज हम मैच्स की क्लास में नया चेप्टर शुरू करेंगे चेप्टर नमबर 5 NCRT की बुक में ये चेप्टर आपका 8 डेट कितनी है आज आज आपकी 22 अपरेल 2020 आज हम जो चेप्टर कर रहे हैं एप में वो डे कौन सा था हमारा 11 चेप्टर का नाम है हमारा Comparing Quantities हम भी छोटे-छोटे चीज़ों को compare करते होंगे जैसे मानलो घर में दो बच्चे है कोई एक चीज आगी मम्मी ने हाफ-ाफ काट के दे दिया मानलो एक एपल है मम्मी हाफ-ाफ काट के दे रही है तो हम यह देखते हैं कि उसका बड़ा तो नहीं आ गया या फिर मेरा कम तो नहीं है कोई आइस क्रीम आ जाए घर में मम्मी आइस क्रीम खाने के लिए दे रही है तो हम पहले यह चीज देखते हैं दूसरे की कही उसको जादा तो नहीं मिली, हमें कम तो नहीं मिली, जादा कम ये चीजे देखना यही क्या होता है, Comparing, हम किसी दो चीजों को क्या कर रहे है, compare, हम किसी दो चीजों को compare कर रहे है, एक एक्जामपल लेते हैं, मालो एक लड़का है, उसकी हाइट के है हमारी 5 cm, एक प्री है, उसकी हाइट के है 19 cm, तो इन दोनों में कुछ compare होगा, क्या compare होगा है इनमें? हाइट कम्पेर हो रही है हमें दो चीज़ों को कम्पेर करने के लिए जूर्त पड़ी रेश्यों के इसके जूर्त पड़ी रेश्यों के देखते हैं रेश्यों क्या कहता है comparison of two quantities of the same kind with same unit by division is called ratio जब हम दो चीज़ों का compare करते हैं किसमें division में तो उसको क्या कहते हैं ratio the ratio of two quantities a and b is written as a ratio b और a by b यह जो symbol होता है यह symbol किसका होता है ratio का दखो एक लड़की की height थी five centimeter एक tree था जिसकी height थी nineteen centimeter ratio में बच्चे की height क्या है five tree की क्या है nineteen ratio में लिखेंगे तो क्या लिखेंगे five ratio nineteen clear ratio की जूर्त हमें यहां पड़ी clear अब देखते है ratio में आगे अगर मैं बोलू three five क्या बोला जाएगा three ratio five इसको क्या बोलते हैं रेशयो बोलते हैं अब रेशयो के बाद हम सीखते है simplest form क्या होता है यह ratio is said to be in its simplest form if its term have no common factor other than one यह कह रहा है कि अगर कोई ratio में number है मानलो five by seven है इन दोनों में कुछ भी common नहीं है one के अलावा तो यह क्या है simplest form है clear है one के अलावा ही क्यों बोला क्योंकि one तो हर एक में common होता है one की टेबल में तो सारे चीज़े आती है one को छोड़के कुछ और common नहीं है इन दोनों में इसका मतलब ही क्या simplest form में है it is also called a ratio in its lowest term यह और क्या कहेंगे हम इसको five ratio seven को कि यह ratio वो ratio है जो किसमें एक दम simplest term में है example ले लेते है four by nine दोनों के दोनों के simplest form में है cancel नहीं हो रहे one के अलावा 13 by seven 51 by 19 नहीं हो रहे अगर मैं बोलूँ एक question है आपके पास 72 by 162 इसको simplest form में आप express करूं कैसे करेंगे देखो 72 by 162 है सबसे पहले शुरुआत करेंगे टू की टेबल से cancel करने में टू थ्री जा six टू सिख्जा 12 थाटीश आगया cancel वा तो टू के टेबल से 28 जा 16, 21 जा 2, 81 आगया टू के टेबल से cancel वा तो अब 81 टू के टेबल में नहीं आता तू के बाद आगे बढ़े हम थ्री पे टू के टेबल में 36 आता है थ्री बन जा 3, 32 जा 6, 3 के टेबल में 81 आता है 2, 32 जा 6, 2 बच गया, 27 जा 21, clear है दोनों के दोनों फिर दुबारा 3 के टेबल में आता है 3, 4 जा 12, 3, 9 जा 27 मतलब क्या आगया 4 बाई 9 रेशियो में लिखेंगे तो 4 रेशियो 9 अगर मैं आपको बोलू 6, 1 बाई 5 रेशियो 2, 1 बाई 3 है simplest form में लिखो पहले इसको mixed को improper में बनाएंगे क्या होगा इन दोनों की multiply add करते हो उपर वाला 6, 5 जा 30, plus 1, 31 by 5 हो गया तक 2, 3 जा 6, 6 plus 1, 7 by 3 हो गया रेशियो का मतलब क्या होता है, दो चीजों का divide होता है मतलब 31 by 5, divide 7 by 3 divide को convert किसमें करते हैं, multiply में जब divide को multiply में convert किया तो आगे वाले का क्या हो गया reciprocal, 93 by 35, यह है के simplest form में है, क्यूंकि 93 और 35 दोनों की इस एक के table में नहीं आगते, वन को छोड़ के, जब 93 रेशियो 35 क्या है इसका answer next देखो, 0.8 ratio 0.6, मैंने ratio है, divide में लिख लिया ratio से ratio क्या, decimal से decimal क्या हो गया, cancel क्यूंकि एक एक डिजिट के बाद था मतलब क्या हो गया, 8 by 6, 2 a table में आते हैं, 2 4s आ है, 2 3s आ, 6 मतलब 4 by 3, 4 by 3 को ratio में लिखेंगे, 4 ratio 3, simplest form जानने के बाद, अब है हमारा equivalent ratio, equivalent का मतलब क्या होता है, जो चीज़े दे रखें, उसको हम आगे बढ़ाएं, यह होता है, 5 by 5 ratio 11 था, इसका मतलब क्या है 5 by 11, यह मैं पहले वाले चप्टर में भी आपको बता चुकी हूँ, कि अगर 5 by 11, अब यह किसमें है एक fraction में है, fraction की equivalent form आपको निकाल ली आती है, numerator, denominator को पहले 2 से multiply कर दिया, 5 तूसा 10, 11 तूसा 22, फिर 3 से multiply कर दिया, 5 multiply 3, 11 multiply 3, कोई doubt है, यह जो ratio है, उसको fraction में convert किया, 2 ratio 7 का मतलब 2 by 7, 2 by 7 fraction के chapter में हम सीख चुके, कि हम कैसे निकालते है, equivalent form, numerator, denominator को multiply करेंगे 2 से पहले, तो दोनों जगे 2 से, फिर multiply करेंगे 3 से, तो दोनों जगे है, 3 से, 2 तूसा 4, 7 तूसा 14, clear है, 2 तूसा 6, 7 तूसा 21, clear है, अब है, comparison of ratio, जब दो ratio को, हम compare करेंगे, मतलब कौन सी चीज छोटी है, या कौन सी चीज बढ़ी है, clear है, comparison of two ratio can be done by cross multiplication, cross multiplication से भी हम कर सकते हैं, example लेते हैं, 1 ratio 2 and 4 ratio 7, ratio में हैं, fraction में बना सकते हैं, 1 by 2, 4 ratio 7 का मतलब 4 by 7, fraction को compare करना, हम पिछले chapter में सीख चुके, चलो cross multiply से एक बार देख लेते हैं, इस numerator की multiply होगी, इस denominator से, 1 multiply 7, numerator की denominator से, 2 multiply 4, denominator multiply होगा, numerator से, clear है, इसमें तो फरक नहीं होगा, 4 multiply 2 हो, या 2 multiply 4, answer क्या आएगा, 8, 1 7 जा, 7, 2 4 जा, 8, बढ़ा कौन सा है, 7 8 में से, 8, इसका मतलब, sign कौन सा है, greater than का, यहां है, मतलब sign यहां ही रहेगा, मतलब बढ़ा कौन 7 by 2 और 4 by 7 में से, 4 by 7, 4 by 7 बढ़ा है, मतलब ratio में भी कौन बढ़ा है, 4 ratio, 7, clear है, यह हमने cross multiply से करा था, इसका दूसरा तरीका क्या हो सकता है, मैं LCM ले लू, 1 by 2 and 4 by 7 था, मैंने LCM लिया 14 आया, 2 में क्या multiply किया, 7, तो numerator में भी multiply होगा, 7 में क्या multiply किया, 2, तो numerator में भी multiply होगा, clear है, 1, 7 जा 7, 4, 2 जा 8, 7 और 8, 7 by 14, 8 by 14, कौन बढ़ा है, denominator से मैं तो उपर numerator वाली डिजिट compare करेंगे, 8 बढ़ा है, 8 बढ़ा है मतलब कि अगर sign greater than का यहां पे है, तो यहां पे आएगा greater than का sign, तो यह बढ़ा है, यह बढ़ा है, मतलब 4 ratio 7 का है मेरा बढ़ा, ratio को खाली fraction में convert करा है, fraction में convert करके, मैं पिछले chapter में सिखा चुकी हूँ, कि कैसे हम दो ray fraction को compare करते हैं, अब करते हैं कुछ questions, जो मैं आपको assignment में आज देने वाली हूँ, question 1 और question 2 जो होगा, वो होगा, खाली simplest form में convert करना, clear है, question number 3 देखते हैं, if A ratio B equal 3 ratio 7 के, and B ratio C equal 7 ratio 8 के, find मुझे क्या निकालना है A ratio C, मैंने लिखा पहले, A by B is equal to 3 by 7, fraction में, B by C is equal to 7 by 8, ये चीज़े दोनों मेरे को given थी, B देखो, B क्या है 7, यहां से भी B क्या है 7, जब दोनों में जो common है, वो same है, तो मुझे कुछ भी नहीं करना, सिधा क्या हो जाएगा, A ratio B ratio C, 3 ratio 7, ratio 8, अगर B यहां पे अलग लोग होता, तो मैं कुछ operations लगाती, कभी questions आगे try करेंगे, उसमें मैं आपको बताऊंगी, सिधा लिख दिया A ratio B ratio C, लेकिन B नोंने पुच्छा नहीं, B को हट आदेंगे, A ratio C क्या आजाएगा, 3 ratio 8, next question है, divide rupees 880 between Sumit and Rhea, in ratio 1 by 5, ratio 1 by 6, क्या कह रहा है, 880 rupees है मारे पास, Sumit और Rhea में बाटने है, ratio 1 by 5 and 1 by 6, given ratio हमें यह दे रखिया, लेट कर लिया, जो Sumit को मिले है, वो कितना मिला है, 1 by 5, किसका X का, clear है, X मैंने कोई एक value मान लिए, खुद से, लेट कर लिया, मैंने Rhea को कितना मिला है, rupees 1 by 6, किसका X का, clear है, 1 by 5 of X, plus 1 by 6 of X, is equal to 880, क्यों, क्योंकि जब दोनों के पैसे जोड़ेंगे हम, तो total money मेरे पास इतनी थी, इतनी रुपे है ना, total हमारे पास, LCM लिया, 6, 5, 6, 30, यहां पे multiply हुआ है, 6 से, तो numerator में भी 6 से multiply, यह denominator में multiply हुआ 5 से, denominator में भी multiply 5, यह चीज़े हम पिछले चैप्टर में भी कर चुके है, यहां तक को इडाउट है, 6X plus 5X कहां से आया, 6X और 5X कितने हो गई, 11X by 30, is equal to rupees 880, clear है, जो चीज़ divide में है, किसमें आई यह चीज़, divide में, divide वहां जाएगा, तो किसमें बन जाएगा, multiply में, जो divide है, वो उधर जाता है, तो किसमें convert हो जाएगा, multiply में, clear है, multiply किसमें convert होता है, divide में, 11 multiply में था, कहां चला गया, divide में, clear है, यहां तक, 11, 1 जा 11, 11, 8 जा 88 और 0 मतलब क्या आगया X? 80 multiply 30 80 multiply 30 क्या होता है? 2400 X की value है 2400 सुमित को कितने मिले थे? 1 5th of, of का मतलब multiply किसका X का देखो मैंने ये चीज मानी दी ना 1 by 5 X, X की value रब दी 2400 5 1 जा, 5 4 जा 20, 8 जा 40 और 0, clear है? मतलब सुमित को कितने पैसे मिले थे? 480 रिया, रिया को कितना मिला था मेरा 1 by 6 X, X की value रख दी 1 by 6 multiply 2400 क्या आगया? 6 1 जा 6 4 जा 2400 मतलब रिया को कितने मिले है? 400, अपना answer verify करते हैं सुमित को कितने मिले 480 रिया को कितने मिले? 400 ये चीज़े करें उपर दोन्नों को मिला दें अगर तो कितने हो गए? रिपी is 880 ये हो गया दोन्नों को मिलाने के बाद ये ही तो कोश्चन में था कि 880 है clear है? नेक्स्ट आगे करते हैं बाद में कर्णाओ में आगे करें कर्णाओ Kos